नमस्कार। आज के इस Hindi fellowship of the flute में मैं आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ। आज का हमारा टॉपिक है Decisions, अर्थात निर्णय निर्णय लेने का महत्व और निर्णय का जो परिणाम है उसको यशस्वी रूप से आगे लेकर चल चलना, इसका जो ट्रिक है वो आज हम सुनने वाले हैं, वो आज हम जानने वाले हैं। सो ये ट्रिक जानने के लिए दोस्तों हम शुरुआत करते हैं ये जानकर कि डिसीजन जो है वो कौन लेता है, निर्णय कौन लेता है। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देती हूँ रोज की जिंदगी का। एक दिन विजू सुबह जल्दी उठा, मॉर्निंग वॉक के लिए गया और बिल्कुल फ्रेश मन से, प्रसन्न अवस्था में, प्रसन्न चित्त से टाइम पर ऑफिस में पहुंच गया। उसका पूरा दिन उत्साहपूर्ण गया ऑफिस में। उसको किसी की आ, मतलब बॉस की या फिर सहकारियों से उन, उसे तकलीफ नहीं हुई या फिर उसे वो समझा नहीं या फिर उसे उसका एहसास नहीं हुआ। रात को टीवी पे एक सीरियल देखने का उसने तय किया और फिर उसके बाद और एक एपिसोड और एक एपिसोड ऐसा तय करते करते उसने बिंज वॉचिंग किया। अगले दिन सुबह अलार्म जब बजा तब वो बंद करके और थोड़े समय सोने का भी डिसीजन उसने लिया और उस दिन ऑफिस में बहुत ही हड़बड़ी में देर से पहुंचा, बिल्कुल ग्रॉगी अवस्था में पहुंचा, अप्रसन्न अवस्था में ऑफिस में पहुंचा। उसका पूरा दिन निरुत्साही गया, डल बोरिंग गया और उसको ऑफिस में तकलीफ भी सहनी पड़ी बॉस से, कलीग से। सो देखिए दोस्तों, हेल्थ कॉन्शियस और उत्साही रहने का निर्णय विजू ने लिया था और केयरलेस और निरुत्साही रहने का डिसीजन भी विजू ने ही लिया था। ये एक बहुत छोटी बात है, बहुत ही आ, हम बोलते हैं रोजमर्रा की जिंदगी की बात है, लेकिन इसमें से हमें जो बोध मिलता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। वो ऐसा है कि जीवन में किसी भी विषय के बारे में निर्णय लेते समय मनुष्य के सामने अनेक डिस्ट्रैक्शंस है, लेकिन क्या डिसीजन लेना है, कैसा डिसीजन लेना है, ये सर्वस्वी मनुष्य के हाथ में है।
लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर आता है कि मनुष्य को डिसीज़न लेने के बाद, निर्णय लेने के बाद, तय करने के बाद उसके जो परिणाम हैं, जो यशस्वी परिणाम है, जैसे कि पैसा है, प्रसिद्धि है, प्रतिष्ठा है, उसका क्रेडिट मनुष्य को चाहिए। जो अयशस्वी परिणाम है, जैसे कि यातना है, बदनामी है, ज़िम्मेदारी है, इससे मनुष्य को इससे मनुष्य दूर भागता है, ये मनुष्य को नहीं चाहिए। और इसीलिए अगर आप देखेंगे तो कोई भी निर्णय ले, लेते समय ये प्र, ये प्रॉब्लम आ जाता है। ये हम बोल सकते हैं ये एक तरीके का डाइसी सिचुएशन हो जाता है निर्णय लेते समय। तो दोस्तों मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि जब आप निर्णय ले रहे हो तभी आप हर निर्णय लेने से पहले आप खुद से पूछे कि मैंने क्या निर्णय लिया है ओके क्या मेरा निर्णय तृष्णा या डिस्ट्रैक्शन था या फिर मेरा निर्णय अट्रैक्शन यानी कि कृष्णा है? किसका चुनाव मैंने किया है, किसका निर्णय मैंने लिया है? ये जो तृष्णा या कृष्णा, ये जो है ये एक द्वंद्व है, ये एक ड्यूअल है, जो कि बुद्धि पैदा करती है, ये बुद्धि का द्वंद्व है। बुद्धि हमेशा खुद के लाभ के बारे में सोचती है और इसी की वजह से मन में सुख या दुख की भावनाएँ पैदा होती है। मन उत्तेजित होता है सुख की भावना से, मन विचलित हो जाता है दुख की भावनाओं से। लेकिन किसी भी स्थिति में हमारा मन जो है, ये जो भावनाएँ हैं, ये हमारे मन में एक अलग से द्वंद्व पैदा कर देती है और वो होता है कि क्या मेरा निर्णय योग्य था या अयोग्य था। सो, मन एक द्वंद्व निर्माण करता है, एक ड्यूअल निर्माण करता है जो होता है योग्य या अयोग्य, और बुद्धि एक द्वंद्व निर्माण करती है जो कि है तृष्णा या कृष्णा। तो ये योग्य या अयोग्य, ये जो द्वंद्व द्वंद्व जो मन ने पैदा किया हुआ है, ये द्वंद्व मानो कि जैसे कोयला है, जलता हुआ कोयला, और चूँकि बुद्धि भावनाओं से संभ्रमित हो चुकी है, इसके लिए मनुष्य ये जो जलता हुआ कोयला है उसे हाथ में पकड़ता है, उससे मुट्ठी बंद करता है, उससे खुद को ईजा पहुंचाना, खुद को तकलीफ देना, खुद को जला लेना, ये मनुष्य हमेशा निर्णय लेते रहता है। इसका चॉइस मनुष्य करता है, ये निर्णय मनुष्य कर रहा है। इसीलिए अगर आप देखेंगे तो जीवन में किसी भी विषय हो, कोई भी विषय हो, चाहे आपका वर्क हो, प्रोफेशन हो, चाहे आपके कमिटमेंट्स हो, चाहे आपके रिलेशनशिप्स हो, सेलिब्रेशंस हो, मॉर्निंग्स हो, चाहे कुछ भी विषय में आपको निर्णय लेना है, उसके बारे में हमेशा आपके निर्णय बदलते रहते हैं, स्थिर नहीं रहते हैं। और ऐसा करके भी निर्णयों को बदलने के बाद भी हर निर्णय में, हर परिस्थिति में कॉम्प्लेक्सिटी है, अस्थिरता है, अस्वस्थता है, स्ट्रेस है और डिस्ट्रेस भी है। चाहे कोई भी निर्णय ले, आप रात को शांति से सो नहीं सकते हो। तो ये जो एक ट्रिकी सिचुएशन निर्माण हुई है, उसमें से रास्ता क्या है? भगवत गीता में कृष्णा ने, भगवान भगवान कृष्ण ने एक बहुत ही अच्छा इसका उपाय बताया है, इसके ऊपर उपाय बताया है। वो श्लोक मैं यहाँ पे उद्धृत कर रही हूँ। अशोच्यानन्वशोचस्त्वं प्रज्ञावादांश्च भाषसे गतासून गतासूंश्च नानुशोचन्ति पंडिताम। इसका मीनिंग ऐसा है कि एग्जैक्टली किस बात का शोक करना चाहिए, एग्जैक्टली द्वंद्व कौन सा है, इसका अवलोकन संभ्रमित बुद्धि नहीं कर सकती है। मतलब बुद्धि जब संभ्रमित हो जाती है तो उसे समझता नहीं है एक्चुअली शोकजनक बात क्या है, क्या चीज दुख है, ये बुद्धि को समझ में नहीं आता है। देखिए, मनुष्य जो है ये मतलब विभक्त हो जाते हैं। जॉब में जब स्टैग्नेशन आ जाता है तब जॉब का प्रोफाइल चेंज करते हैं, जॉब स्विच कर लेते हैं। कोई आलसू वृत्ति की तरफ जाता है, कोई बहुत ही फिटनेस फ्रिक वृत्ति की तरफ जाता है। कभी-कभी हम लोगों को उल्टे जवाब दे देते हैं, कभी-कभी एग्रेसिव हो जाते हैं, रिजिड हो जाते हैं। ये सब चीजें हम करते रहते हैं, ये सब निर्णय हम लेते रहते हैं। और ये सब करने के बाद जब दुख आता है जिंदगी में, तो व्यक्ति, मनुष्य पूछता है कि मेरे सभी निर्णय योग्य थे, फिर भी मुझे दुख क्यों हुआ, है ना। सो इसीलिए आप सब लोग इस सिचुएशंस में से गए हुए हो, आपने सभी ने इसका अनुभव किया है। इसीलिए इसके लिए मार्ग क्या है? अगर बुद्धि को अवलोकन नहीं हो रहा है तो इसके लिए मार्ग क्या है? तो आपको स्थिर चित्त से खुद को योग्य द्वंद्व जो है उसका चुनाव करना, ये पहला डिसीजन आपको लेना पड़ेगा। First of all choose correct dual with the stable mind. Mind मतलब चित्त मैं बोल रही हूँ, ओके। एनिमी नंबर वन, ऐसा जो हमारा पिछले महीने का जो डिस्कोर्स था, पिछले महीने का जो फेलोशिप थी हमारी, उसमें हमने देखा है कि चित्त में जब विचार उत्पन्न होते हैं तो ये विचार तटस्थ होते हैं, ये न्यूट्रल होते हैं।
उसके बाद बुद्धि उसको एनालाइज करती है, उसका विश्लेषण करती है और जो अहंकार के लिए पूरक विचार हो या फिर अहंकार के लिए जो विचार हानिकारक हो, उसके हिसाब से हमारे मन में फिर सुख या दुख ऐसी भावनाएँ उत्पन्न होती है किसी भी प्रसंग में, ओके? तो ये जो सुख और दुख की भावना है, ये बुद्धि को और भी ज़्यादा संभ्रमित करती रहती है और फिर हम योग्य निर्णय नहीं ले पाते हैं इजंट it so सो इसीलिए किसी भी प्रसंग में, किसी भी घटना में जब भी आपको निर्णय लेना है, तभी आपको क्या करना चाहिए? आपको चित्त को स्थिर करके सबसे पहले योग्य डुअल को चूज़ करना है। सो, इसके लिए कितना समय लगता है? एक निमिष मतलब पॉइंट टू सेकेंड्स मतलब आप एक बार पलक बंद करके उठाओगे इतना ही समय लगता है चित्त को स्थिर रखने के लिए या फिर अस्थिर चित्त के लिए भी उतना ही समय लगता है। सो, ये पॉइंट टू सेकेंड्स का एक निमिष का जो अवधि है इसमें आपको आँखें बंद करनी है आराम से खोलनी है और खुद से पूछना है कि जो भी निर्णय इस घटना के बारे में जो भी निर्णय आपने लिया है तो आप जो सवाल पूछ रहे हो कि मेरा निर्णय योग्य है या अयोग्य है, ऐसा सवाल खुद को नहीं करना चाहिए। तो हमें क्या सवाल करना चाहिए खुद से कि जो निर्णय मैंने लिया, इसका आधार तृष्णा था या कृष्णा था, ये इंट्रोस्पेक्शन हमने करना चाहिए। ये इंट्रोस्पेक्शन की वजह से हमारा चित्त जब स्थिर हो जाएगा, तभी हमें ये पता चलेगा कि हर निर्णय के पीछे, हर निर्णय का आधार हमारा तृष्णा ही है। मतलब स्वार्थ है, अपेक्षाएँ हैं, जो हर निर्णय के पीछे का आधार है। तो दोस्तों, जब भी निर्णय का आधार तृष्णा है, वहाँ पर आगे जाके दुख आना, यातनाओं का आना ये निश्चित है। उसी प्रकार जब निर्णय का आधार तृष्णा है, तब मनुष्य का अंतिम लक्ष्य जो है वो भी मनुष्य को नहीं समझ में आता है। आप ही देखिए कि आपने जो भी निर्णय लिए हैं उनमें से, मतलब आप जिस स्टेज में हो अभी, क्या निर्णय लेने के बाद आप आनंद के साथ, समाधान के साथ, तृप्ति के साथ हमेशा रह पाए हो या फिर उससे आप विलग रहे हो, आप दूर रहे हो? ओके, सो एक मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ। एक व्यक्ति है, मुझे बहुत लोग मिलने आते हैं ऐसे भी, आ, कुछ कुछ रेकी के लिए या फिर एस्ट्रोलॉजी के लिए, टैरो के लिए। तो एक व्यक्ति का ब्रेन ट्यूमर की सर्जरी हुई, सर्जरी ट्यूमर निकला, सर्जरी सक्सेसफुल हो गई, लेकिन उस व्यक्ति को कॉम्प्लिकेशन हुआ, मतलब जो भी सर्जरी में कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़े उसकी वजह से उस व्यक्ति की आवाज जो है वो चली गई। तो वो जो उनके रिलेटिव थे, पेशेंट थे, वो मुझसे पूछ रहे थे कि क्या मेरा निर्णय, हमारा निर्णय, डॉक्टर का जो निर्णय था वो सही था या गलत था, योग्य था या अयोग्य था। किसी कपल का ब्रेकअप हो गया, वो भी मुझे पूछते हैं क्या मेरा निर्णय, उसका निर्णय योग्य था या अयोग्य था। मैं आज आपको सभी को ये कहना चाहती हूँ कि इस दुनिया में कोई भी निर्णय संपूर्णतः योग्य या फिर संपूर्णतः अयोग्य नहीं होता है। इस विश्व में सही और गलत ऐसी घटना अस्तित्व में नहीं है। हमने कौन सा ड्यूअल चूज किया है, कौन से ड्यूअल को चूज करने का निर्णय लिया है, उसके ऊपर आगे की चीजें निर्भर है। अगर आपका जैसे बुद्धि जो है, जैसे मैंने बोला आपको कि बुद्धि हमेशा खुद के लाभ का विचार करती है, इसलिए और मन और भी उसको संभ्रमित करता रहता है, इसकी वजह से हमेशा निर्णयों का आधार तृष्णा ही हमारा रहता है। और इसकी वजह से जब आपको ये पता चलेगा, जब आप इंट्रोस्पेक्शन में जाओगे तभी आपको ये पता चलेगा कि यस, हर निर्णय में मेरे निर्णय का आधार तृष्णा ही था। तभी मैं आप सभी से ये कहना चाहूंगी, आप थोड़ा और स्वार्थी हो जाए और खुद की आध्यात्मिक प्रगति करने का निर्णय आप ले। तो औरों ने बदलना चाहिए, ये जो विचार है ये निकल जाएगा आपके दिल से, या फिर आपके दिल में वो पैदा ही नहीं होगा। धीरे धीरे जब उसके बारे में इस, इसी की वजह से, जैसे ये विचार जब नष्ट हो जाएगा तब उसके साथ जो निराशा आती है, उसके साथ जो स्ट्रेस आता है वो भी दूर हो जाएगा। और धीरे धीरे ये अनुभव जब बुद्धि लेगी तब बुद्धि जो जलता हुआ कोयला हाथ में पकड़ा हुआ है उसको जो हवा मिल रही है भावनाओं से, वो भावनाओं की हवा बुद्धि इस कोयले को लगने नहीं देगी। अर्थात बुद्धि ये जो कोयला है उसको छोड़ देगी, ये द्वंद्व को छोड़ देगी और स्वार्थ के बजाय स्वस्थता की तरफ मनुष्य को लेकर जाएगी। हमारे चित्त में, हमारे वृत्ति में संदेह के बजाय हमारे चित्त में विश्वास का जो विचार है उसको बल देना ये बुद्धि करेगी। और मेरा अंतिम लक्ष्य तृष्णा है या कृष्णा है, ये आपके बारे, ये भी आपको समझ में आएगा, इसके बारे में आप सतर्क हो जाओगे।
आप ये जानोगे कि असली ड्यूअल क्या है, योग्य या अयोग्य, ये असली ड्यूअल है क्या, ये योग्य ड्यूअल नहीं है। तो योग्य ड्यूअल क्या होना चाहिए व्यक्ति का? तो चिंता या चैतन्य, ये ड्यूअल होना चाहिए, द्वंद्व होना चाहिए। संदेह या समर्पण, ये ड्यूअल होना चाहिए। तृष्णा या कृष्णा, ये एक्चुअली ड्यूअल होना चाहिए, एक्चुअली द्वंद्व होना चाहिए। सो, योग्य या अयोग्य, ये दोस्तों ये जो द्वंद्व है ये एक जलता हुआ कोयला है, वेरस तृष्णा या कृष्णा ये द्वंद्व एक कमल का पुष्प है। तो योग्य अयोग्य ये जो द्वंद्व है, इस कोयले को हाथ से छोड़ दे, उसको तिलांजलि दे दे और कमल पुष्प जो है उसको आंखों के सामने रखे। और फिर आप देखेंगे कि जो भी निर्णय आप लोगे उसमें आप तब्दीली करने वाले हो, वो निर्णय में भी आप डिसीजंस चेंज करते रहोगे। मतलब आप कभी कॉम्प्रोमाइजेस करोगे, आप कभी you know किसी के साथ आगे चलने के लिए दो कदम पीछे जाओगे, बैकफुट पे जाओगे, कभी किसी को मन की बात भी कुछ बोल दोगे, ये सब आप करोगे। फिर भी हर क्षेत्र में, जीवन के हर क्षेत्र में, आपकी पर्सनल लाइफ है, आपकी प्रोफेशनल लाइफ है, आपके रिलेशंस है, आपका बिजनेस है, जो भी आपके निर्णय है इस इस आयुष्य में जो भी निर्णय आपने लिए हैं, ये सभी निर्णय यशस्विता की तरफ आप जाएंगे। हर निर्णय आपका यशस्वी ही होगा। सो, योग्य द्वंद्व चुनना ये बहुत इंपॉर्टेंट है और योग्य द्वंद्व चुनने के लिए गुरु और साधना ये अत्यावश्यक है। देखिए, योग्य द्वंद्व मतलब कृष्णा, गुरु और साधना, ये एक त्रिशूल है और इस त्रिशूल से आप संदेह का विनाश करें और खुद को यश की तरफ, यश प्राप्ति की तरफ लेके जाए, आपके सभी डिसीजंस को यश की तरफ लेके जाए। कृष्णा हमेशा कृष्णा चुने, क्योंकि कृष्णा यही सर्वोत्तम निर्णय है जो कि आयुष्य में जो भी आपने विषय के बारे में निर्णय लिए हैं सभी को यशस्वी करने के लिए यही एक निर्णय होगा जो कि आपको यशस्विता की मार्ग पर हमेशा लेकर चलेगा। सो, इसी के साथ हम आज मेडिटेशन करने वाले हैं। अभी दिवाली आ रही है तो ये मेडिटेशन भी जो हमें ये प्योरेस्ट मेडिटेशन जिसे बोलते हैं, ये सर्वोत्तम जो अभ्यंग स्नान जिसे बोलते हैं, हम दिवाली में करते हैं, वैसा ये मेडिटेशन है। सो दिवाली के समय ये मेडिटेशन जरूर करें, आज भी करेंगे और बाद में भी करेंगे। So everyone ready for meditation?